और दिल्ली से इस वक्त एक बड़ी ख़वर आ रही है दिल्ली के नंगलोई में रोड रेज में पुलिस कॉंस्टिबल की हत्या कार सवार ने कॉंस्टिबल को 10 मीटर तक घसीटा दिल्ली पुलिस ने कार जब्त किये फिलाल आरोपी अब तक फरार हैं दिल्ली की कानून ब्यवस्था पर केजरिवाल ने सवाल उठाये हैं दिल्ली में कानून ब्यवस्था खत्म जंगल राज ये कहा है अरविंद केजरिवाल ने आमादमी पार्टी के संयोजक ने सवाल उ पुलिस ने चार टीम्स अपने बनाएं तमाम जगों पर दबिश दी जा रही है दो कार में लोग सवार थे, दोनों ही अभी तक पर आ रहे हैं, पुलिस की टीम अभी तक उने पकड़ नहीं पाई है, पुलिस का कहना है कि रोड रेज का मामला है, लेकिन जिस तरीके से बयान बादी चल की उसमें ये भी सामने आ रहा है कि जिन लोगों ने टक कर मारी है, व पुलिस के मुताफिक और उनकी पहचान हो चुकी है, एक जो प्रमुक शक्स है, वो वहां का शराब दसकर है, शराब माफिया है, शराब का गाम करता है, कौन से बल संदीब को सूचना थे की, इसलिए वो तीन बज़े के करीब साधी वर्दी में उस सड़क पर घश्ट करन करें सुनते हैं जराब कराश हो गया और प्रस्च होनी के वेज़े से हैड इंजरी बहुत सीरियस हो गया और इसी है, आई थिंग है इंजरी को वेज़े से देथ वाया है, और पी-म जो करेंगे उससे हमें फर्डर पेरिफाय हो जाएगा प्राइम फैसाई लग रहा है कि रोड रेज टाइप का हुआ है, बट वांस एक्यूज को हम अप्रिहन करेंगे, उसके बाद ही मैं आपको फ़र्डर बता सेखोगा फायार वन जिरो टू बी एनस में होगा सर क्या सिविल में था, उनिफॉर्म में था? सिविल में था, बीत नंबर तीन है, बीना इन के लिए मोसली रेसिदेंशल है, तो जो थैप वगरा के इंसिदेंस हैं, उसको स्पेशली चेक करने के लिए, सिविज में ड्यूटी में निकला है गारी पुलिस कि थी है, गारी भी सिविल थी? सिविल अपना उन वेहिकल में था, समझीब के साथ में उससे में, कोई और बुलिस करने कि या अकेला था? नहीं, बाद में पीछे से आये हैं, लेकिन उस वक जो पेट्रोलिंग में निकला है, वो अकेले ही वाइक में था